समाचार इंडिया के कार्यक्रम शख्सियत में आपका स्वागत है। हर रविवार, बृहस्पतिवार और शनिवार प्रातः आठ बजे मेरे साथ। नमस्कार, आप देख रहे हैं समाचार इंडिया और मैं हर्ष हसीन रुड़की से। आज का जो कार्यक्रम है समाचार इंडिया पर एक विशेष कार्यक्रम है और मेरी सभी से आपसे दरख्वास्त निवेदन है कि इस कार्यक्रम को आप पूरा देखें। इस कार्यक्रम का नाम है शख्सियत। आइए जानते हैं इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारे साथ हैं आज राष्ट्रीय कवि, अंतर्राष्ट्रीय कवि किसलय जी। इनके जीवन का सफ़र कहाँ से इनके अंदर ये प्रेरणा जागी कि वो कविताओं को लिखें, देश के लिए कविताएँ लिखें, प्रदेश के लिखे लिए कविताएँ लिखें और पूरी दुनिया के अंदर भारत का नाम रोशन करें। किसलय जी, आपका स्वागत है कार्यक्रम में।
जी प्रणाम भैया।
किसलय जी, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि जो कविताओं का दौर शुरू हुआ है, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है,
हसीन जी, मैं बचपन से ही संघ की शाखा में जाना शुरू किया था। तो वहाँ शाखा के अंदर गीत गाए जाते हैं, देशभक्ति के गीत होते हैं शाखा के अंदर। तो वहीं से मुझे भी आदत पड़ी और फिर रात्रि कार्यक्रम होते हैं संघ के अंदर, जो कैंप होते हैं आरएसएस के ट्रेनिंग कैंप्स, तो उनमें रात्रि जो कार्यक्रम होता है तो उसके संचालन की जिम्मेदारी मुझे कई बार सौंपी गई। तो वहाँ से संचालन करते करते मैं बहुत अच्छा संचालन करना भी सीख गया और वहीं गीत और कविता गाते गाते रात्रि कार्यक्रम में मुझे नहीं पता कि कब मैं कभी सम्मेलनों में मंचों पर जा कर के कविता गाने लगा। तो मेरा जो शौक़ है ये संघ की शाखाओं से शुरू हुआ हसीन जी।
इसको कितना वक्त हो गया है?
तो हम छोटे थे, छोटे छोटे जैसे बच्चे खेलते हैं तो हम भी खेलने जाते थे और शाखा में खेलते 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 कभी ये गीत वाला संस्कार अपने अंदर आया है और कभी ये धीरे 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 विकसित हुआ है जो अब आपके सामने है।
इसके अलावा भी कोई शौक़ है आपका कविताओं के साथ साथ? किस तरह से आपके जीवन शैली चलती है?
हाँ, मुझे जल्दी उठना बहुत पसंद है। मैं सुबह ही जल्दी उठता हूँ और उठने के बाद अपनी दिनचर्या शुरू करता हूँ। और मुझे शारीरिक करना, व्यायाम करना ये पसंद है। मैं नित्य प्रति व्यायाम करता हूँ।
अपने बच्चों का कैसे आप पालन पोषण करते हैं, किस तरह की उनको शिक्षा दे रहे हैं?
मेरा बच्चों से यही आग्रह रहता है कि हमेशा सब बच्चों का जो जीवन हो राष्ट्र प्रेम से युक्त हो और उनका जीवन भी राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत हो और जीवन में वे बढ़ें, पढ़ें, आगे बढ़ें और हमेशा उनके दिलों में हमेशा देश की धड़कन हो, देश के लिए वो धड़कते रहें। यही मैं अपने बच्चों को भी और जो हमारे बच्चे और हैं उन सबको प्रेरणा देता हूँ।
किसलय जी, मेरा एक और छोटा सा आपसे सवाल है।
जी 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 जी।
संगीत की देवी माँ शारदा सभी के अंदर रहती है, लेकिन किसी में ज़्यादा किसी में कम।
जी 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 जी।
ये ज़बान के ऊपर सरस्वती रहती है। इस ज़बान से ही हम अपने बच्चों को शिक्षा देते हैं और ये ज़बान अपना और बेगाना कर देती है। तो दो लाइन कुछ कविता की जो आप दर्शकों को सुना सकें।
जी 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 मैं माँ वीणा पाणी से ही शुरू करता हूँ। माँ सरस्वती ज्ञान की देवी है, जैसा आपने कहा है, और वहीं से हम जितने भी सब कवि साहित्यकार हैं वहीं से माँ के चरणों में बैठ के ही लिखना सीखते हैं। माँ प्रेरणा देती है और गणेश जी भगवान को ज्ञान का देवता माना जाता है। तो मैं प्रथम पूज्य गणेश जी और माँ वीणा पाणी, माँ सरस्वती, माँ शारदे को प्रणाम करता हूँ और दो पंक्तियाँ माँ वीणा पाणी के चरणों में समर्पित करता हूँ। करे जगमग जो जीवन को ऐसी शारदे माँ है, करे जगमग जो जीवन को ऐसी शारदे माँ है, मिटा अंधकार को जो दे मनाए हम इसे पहले, मिटा अंधकार को जो दे मनाए हम इसे पहले। तो ऐसी ये बहुत बड़ी कविता है, कभी फिर कभी सम्मेलन में सुनाने का मौका मिलेगा। तो ऐसी माँ वीणा पाणी के लिए मैंने कुछ पंक्तियाँ लिखी थी।
इसके साथ साथ जैसे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, देश के अंदर किस तरह से <clears throat> एक नई ऊर्जा युवाओं में, बच्चों में पैदा हो, उसको हम किस तरह से देशभक्ति का ज्ञान दें।
जी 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 जी।
ये आपने देखा है अक्सर भारत के अंदर कवि और शायर अपनी कविताओं के ज़रिए, अपने शायरों के ज़रिए अपने अल्फाजों को संजो कर एक रखते हैं और वो पूरा फैलाने की कोशिश करते हैं।
जी जी जी। जी जी बहुत अच्छा प्रश्न किया हसीन जी आपने। और ये भारत पहले से ही है मातृशक्ति की पूजा करता रहा है। अभी हाल ही में नवरात्र संपन्न हुए हैं, वहाँ भी हमने देवी माँ के चरणों में बैठकर, अपनी कन्याओं के चरणों में बैठकर शक्ति अर्जित की है। और बेटी बढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी का भी संकल्प है और हम सब पूरा देश उनके साथ है, उनके इस काम को आगे बढ़ा रहा है। और मैं एक दो मुक्तक, ये आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है, मुझे प्रसन्नता हुई है और मैंने लिखी हैं छोटी छोटी कविताएं, तो मैं एक दो मुक्तक पढ़ देता हूँ। और मैंने लिखा है, तुम ही लक्ष्मी, तुम ही दुर्गा, अम्बे और भवानी हो। तुम ही लक्ष्मी, तुम ही दुर्गा, अम्बे और भवानी हो। जगत जननी भारत माँ का एक रूप भी तुम हो। तुम्हारा तिलक खून से हो, आरती भी गोली से हो, और मिटा दो विधर्मियों को तुम, ऐसी शक्ति भी तुम हो। पूरे देश की जो हमारी बेटी है उनके लिए, अ, मेरा आशीर्वाद है। और वास्तव में जगत जननी के रूप में माँ सरस्वती, माँ दुर्गा, माँ चंडी, माँ लक्ष्मी के रूप में जब जब देश पर आताताई शक्तियों का प्रादुर्भाव हुआ है तो उन्होंने अपनी शक्ति का परिचय दिया और देश से दुश्मनों को, अ, जितने भी इस तरह के गलत तत्व हुए हैं उनको मिटाया है। इसलिए मैंने उन्हें कहा कि ऐसी शक्ति भी तुम हो, विधर्मियों को मिटाने की क्षमता तुम ही रखती हो। ये मैंने लिखा है। और बेटी पढ़ाओ, जो लोग भ्रूण हत्या करते हैं उनके लिए एक संदेश है। हम बात करते हैं कि राम चाहिए, कृष्ण चाहिए, शिवाजी चाहिए, महाराणा प्रताप चाहिए, भगत सिंह चाहिए, राजगुरु सुखदेव चाहिए, वो कहाँ से आएंगे? तो मैंने लिखा है, बचाओगे जो तुम बेटी सृजन सृष्टि का पाओगे, बचाओगे जो तुम बेटी सृजन सृष्टि का पाओगे, बहन माँ बेटी के रिश्ते तभी तो तुम बचाओगे, अगर होंगी नहीं बेटी कहां से युग पुरुष होंगे। हम जो कल्पना करते हैं कि भाई महापुरुष चाहिए, क्रांतिकारी चाहिए, कहां से आएंगे जब बेटी नहीं होंगी? नहीं होंगी अगर बेटी कहां से युग पुरुष होंगे, और बिना कौशल्या देवकी के कहां अवतार ही होंगे, बिना कौशल्या देवकी के कहां अवतार ही होंगे। मां भारती की बेटियां नहीं किसी से कम। आज हम देखते हैं हमारी रक्षा मंत्री भी भारत की बेटी है और हमारी विदेश मंत्री भारत की बेटी है। हमारी बहुत सारी बेटियां ऐसी हैं जो, अ, धरती, अंबर, नभ, गगन सब जगह वो इस देश का ही नहीं तो विश्व में अपनी प्रचंड भूमिका में है। तो उन बेटियों के लिए मैं पढ़ता हूं कि मां भारती की बेटियां नहीं किसी से कम, हर जगह संसार में भारती है अपना दम, मिटाएगा जो इन्हें मिट खुद ही जाएगा, कोई नहीं मिटा सकता, मिटाएगा जो इन्हें मिट खुद ही जाएगा, और इतना तो चंडी मां ने इन्हें दे दिया है दम।
इतना तो चंडी माँ ने इन्हें दे दिया है दम। बछेंद्री पाल जैसी भारत की बेटी, तो बहुत सारी बेटियां ऐसी हैं, मैं सभी भारत की बेटियों को प्रणाम करता हूं, नमन करता हूं। तो हुसैन भाई मैंने ये बेटियों के लिए भी लिखा।
अच्छा किसलय जी, एक और इस सफ़र के अंदर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं।
जी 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 जी
आ, मुझे लग रहा है कि हमारे जो श्रोता हैं वो इस कार्यक्रम को बहुत ही अच्छे तरीके से देख रहे होंगे और मैं उनसे निवेदन ये भी करता हूँ कि इस चैनल के साथ आप जुड़े रहिए और शख्सियत जैसे कार्यक्रम मैं आपके सामने लाता रहूँगा। किसलय जी, मेरा एक सवाल और आपसे है। सवाल ये है कि जैसे देश के साथ साथ क्या आपने अपनी प्रतिभा का परिचय विदेश में भी दिया है कहीं?
हाँ, मुझे एक बार जैसे मैं देश के अंदर जाता रहता हूँ कवि सम्मेलनों में, तो मुझे नेपाल जाने का एक बार एक कवि सम्मेलन में मौका मिला है और मुझे बहुत अच्छा लगा। भारत नेपाल मैत्री संघ के तत्वावधान में एक कार्यक्रम था, बहुत सुंदर कार्यक्रम था, उसमें देश विदेश के सभी कवि बंधु आए थे, तो वो मेरा एक मौका रहा सिंह जी। मैं एक बार
आपकी सबसे अच्छी कविता कौन सी है जो आपको खुद को अच्छी लगती है,
देखिए <laughs> भाई अपनी रचना सब अच्छी होती है और आपने बड़ा जी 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 मैं आपका भी समझता हूँ, क्योंकि कोई भी लिखता है और रचना होती है वो अच्छी होती है, वो बिल्कुल उसी तरह से होती है जैसे एक माँ का बेटा, तो हो सकता है वो दूसरी माँ को अच्छा ना लगे, वो वो हो, पर उसकी जो माँ है उसके लिए उसका बेटा वो पूरी धरती पर सबसे सुंदर है, चाहे उसमें कोई कमी भी हो।
जिससे आप बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हो?
तो उसी तरह कवियों की रचना होती है, साहित्यकारों का अपना ज्ञान होता है। फिर भी आपने एक अच्छा प्रश्न किया है। मैंने कई वर्षों पूर्व एक कविता लिखी थी, जब हमारे कुछ सैनिकों के साथ बड़ा विभत्स अत्याचार किया था पाकिस्तान ने, तो मैंने बड़े दुखी मन से, बड़े क्रोध में, आवेश में एक कविता लिखी थी। उसकी मैं बड़ी चर्चित रही, वो बड़ा हल्ला हंगामा भी कहीं कवि सम्मेलनों में कविता हुआ है। वो कवि थी, मैं दो लाइनें उसकी सुना देता हूँ। पाकिस्तान को चुनौती देते मैंने वो लिखी थी कि सुन ले बेटा पाकिस्तान, तेरा बाप है हिंदुस्तान। कि सुन ले बेटा पाकिस्तान, तेरा बाप है हिंदुस्तान, और घर में घुसकर मारेंगे, मिटा देंगे तेरी पहचान। और घर में घुसकर मारेंगे, मिटा देंगे तेरी पहचान। और हमने किया है, हमारे सेना ने, यशस्वी सेना ने इस राष्ट्र की, हमारे सैनिकों ने, पूजनीय वीर बांकुरों ने घर में घुसकर मारा है। और ऑपरेशन जो हुआ था हम सबको पता है, सर्जिकल स्ट्राइक तो हमने किया है। तो वो मैंने बड़े उसमें आक्रोश में एक कविता लिखी थी। उसके बाद अभी हाल में मैंने एक आ, कुछ पंक्तियां लिखने की कोशिश की थी, मैं आपको सुनाता हूँ। वो भी आक्रोश की पंक्तियां हैं, क्योंकि मैं वीर रस का कवि हूँ, ओज की कविताएं लिखता हूँ। वो मैंने लिखा था कि होली बहुत बात अब ना बात करेंगे, बहुत होली आप बहुत बातें हो गई, होली बहुत बात अब ना बात करेंगे, और पत्थर का जवाब अब गोली से ही देंगे।
रहते यहाँ का है और गाते वहाँ का है, देश में अब हम यह होने नहीं देंगे, देश में अब हम यह होने नहीं देंगे, अपमान तिरंगे का ना अब हम सहेंगे, अपमान फौजियों का ना अब हम सहेंगे, अपमान तिरंगे का ना अब हम सहेंगे, अपमान फौजियों का ना अब हम सहेंगे, जलाते हैं तिरंगे को जो हिंद धरा पर। अपमान करते हैं तिरंगे का, उसको फाड़ा जाता है भारत की धरती पर, उसे जलाया जाता है। अपमान तिरंगे का ना अब हम सहेंगे, जलाते हैं तिरंगे को जो हिंद धरा पर, ऐसे जालिमों को हम जिंदा जलाएँगे, ऐसे जालिमों को हम जिंदा जलाएँगे। तो इस तरह की आक्रोश की कविताएँ, और जब एक कवि का मन व्यथित होता है तो वो लिखता है, समाज को संदेश देता है।
जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो एक कवि होता है वो अपने शब्दों से अपने दिल की बात को कह देता है। भारत देश की बात करें तो भारत देश के अंदर अलग-अलग जाति, अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, लेकिन सबसे पहले वो भारतीय हैं। कोई भी गुलदस्ता अगर तैयार किया जाता है तो उसके अंदर अलग-अलग फूल लगाकर ही गुलदस्ता बनता है। गुलदस्ते की पहचान अलग-अलग फूलों से होती है, तब जाके गुलदस्ता बनता है। भारत देश एक गुलदस्ता है। इसी श्रृंखला में मैं इस कार्यक्रम को आगे लेके जा रहा हूँ।
मैं जब महापुरुषों का, क्रांतिकारियों का इतिहास पढ़ता हूँ तो मैंने वीर शहीद अशफाक उल्ला खान जी का इतिहास पढ़ा और मुझे बड़ा गर्व हुआ जब उनकी बात होती है पंडित बिस्मिल जी की और अशफाक उल्ला खान की। वो दोनों मित्र बातें करते हैं कि हमें देश के लिए मरना है, मिटना है। और दुखी मन से एक बार ऐसा एक प्रसंग आता है जब अशफाक उल्ला खान, अ, पंडित जी को कहते हैं कि यार पंडित जी, तुम तो इस देश के लिए शहीद हो जाओगे, देश के काम आ जाओगे और फिर आपका जन्म दोबारा हो जाएगा, हो जाएगा, फिर आप आ जाओगे, फिर देश के काम में लग जाओगे क्योंकि आप हिंदू हो। तो अशफाक उल्ला खान ने रोते हुए कहा था कि मैं चूंकि मुस्लिम हूँ और मेरे इस्लाम धर्म के अंदर इस तरह की अनुमति नहीं है, मैं दोबारा नहीं आ सकता, मेरा पुनर्जन्म में मेरे धर्म की आस्था नहीं है। फिर भी, अ, पंडित जी ने कहा, अ, मैं इस देश के युवाओं के लिए ये संदेश देना चाहता हूँ। राष्ट्रीय एकता का इससे बेजोड़ उदाहरण मुझे नहीं लगता कोई हो सकता है। हम राष्ट्रीय एकता की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि एक संदेश, अ, हो सकता है, ये प्रसंग हो सकता है। तो फिर, अ, पंडित जी ने कहा कि आप अच्छा काम कर रहे हैं अशफाक भाई, आपको क्या दिक्कत है, आप तो स्वर्ग में जाएँगे, आपको जन्नत मिलेगी।
भगवान आपको जन्नत देंगे। तो उन्होंने दुखी मन से कहा कि नहीं पंडित जी, पंडित बिस्मिल, अगर मुझे मेरे खुदा कहीं मिल गए और वो खुश होकर कहने लगे कि मैं आपको अशफाक, तुमने बहुत अच्छा काम किया है, इस मात्रे हिंद वतन के आप काम आए हैं, मैं आपको जन्नत देता हूं, स्वर्ग देता हूं। तो उन्होंने कहा था कि मैं भगवान के आगे झोली फैला दूंगा, मैं खुदा को कहूंगा कि मुझे जन्नत नहीं चाहिए, स्वर्ग नहीं चाहिए, मुझे उसके बदले एक जन्म और चाहिए जिससे मैं पैदा हो सकूं और धरती मां के काम आ सकूं। तो अशफाक उल्ला खान की जब मैं ये कहानी पढ़ता हूँ तो मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं हसीन भाई। तो ऐसे ये मेरे जीवन का एक बड़ा ही मार्मिक प्रसंग, और मैं इसे कवि सम्मेलनों में और जहाँ जहाँ मेरा व्याख्यान होता है मैं जाता हूँ स्कूल कॉलेजों में, मैं वहाँ ये ज़रूर सुनाता हूँ। और वास्तव में ये मुझे लगता है कि इस देश के लिए एक बेजोड़ उदाहरण है।
किसलय जी, जैसे कि जय जवान और जय किसान भा-, भारत का उत्तम नारा है, इन दोनों को भूल ना जाना, भारत देश हमारा।
जी हाँ हाँ हाँ, देश हमारा है, वाह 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 वाह।
अब प्रोग्राम को आखिरी मोड़ पर लेकर हम जा रहे हैं, थोड़ा सा इनके लिए बता दीजिए।
जी जी, लाल बहादुर शास्त्री जी का पावन स्मरण हमें हो आता है। क्या वो लाल बहादुर शास्त्री जी हमारे देश के आदर्श, और वास्तव में जब उन्हें हम याद करते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जय जवान जय किसान जय हिंद का उन्होंने नारा दिया था। इस पर भी मैंने, मुझे याद आ रही हैं कुछ पंक्तियाँ, आपकी अनुमति हो तो मैं दो पंक्तियाँ मैं सुनाऊं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जी जी
हमारे देश का किसान पूरे संसार का पेट भरता है और अपने आप भूखा सोता है, कितनी बड़ी महानता है मतलब इस देश का किसान। इसलिए उन्होंने कहीं ना कहीं लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा होगा कि जय जवान और जय किसान। तो सबसे पहले मैं जवान जो हमारे सैनिक है, माँ भारती के सच्चे सी वीर सिपाही, हम यहाँ इंजॉय करते हैं देश के अंदर, और वो देश की सरहदों की रक्षा करते हैं जान पर अपना जोखिम में डाल करके। कितना बड़ा कष्ट उनके लिए है। मैं उन पूज्य वीर सैनिकों के चरणों में दो पंक्तियां निवेदित करना चाहता हूं।
जी जी, सुनाइए।
उन, उनके श्री चरणों में मैं जो सैनिक देश की रक्षा करते हैं, मैंने लिखा है। और वे माँ, उन सैनिकों की माँ जो देश के काम आते हैं, कितनी महान है, मैं उन सबको समर्पित करता हूं कि सरहदों की रक्षा को जो भी वीर शहीद हुए, सरहदों की रक्षा को जो भी वीर शहीद हुए, ऐसे उन शहीदों के चरणों में प्रणाम है। कि सरहदों की रक्षा को जो भी वीर शहीद हुए, ऐसे उन शहीदों के चरणों में प्रणाम है। और जिन जिन माओ के थे बेटे, उन माओ के पावन चरणों में हम सबका प्रणाम है। पावन चरणों में हम सबका प्रणाम है। तो वास्तव में उनके कारण हम जिंदा हैं। और वो वीर माता जो माएँ हैं, बेटियां हैं, बहनें हैं, तो मैं उन सबको ये पंक्तियां निवेदित की हैं। किसान, किसान के लिए भी मैंने लिखा है, इस देश के जितने समस्त किसान हैं, किसान पुत्र हैं, मैं उनके चरणों में भी ये पंक्तियां निवेदित करता हूं। मुझे प्रसन्नता होती है कि मैं भी किसान पुत्र हूं, किसान परिवार से हूं। मेरे दादाजी पिताजी खेती करते हैं और जब भी मुझे समय लगता है मैं भी उनका हाथ बटाता हूं। मैं दो पंक्तियां किसानों के चरणों में भी समर्पित करना चाहूंगा कि बेटा मैं किसान का हूं, खेत में गन्ने की जगह। भगत सिंह जी ने बंदूकें उगाई थी कि बेटा मैं किसान का हूं, खेत में गन्ने की जगह, देखना मैं अब से तलवारें उगाऊंगा, और शीश काट करके जो ले गए थे फौजियों का शीश संग उनके मैं हाथ काट लाऊंगा, शीश संग उनके मैं हाथ काट लाऊंगा। ये काम भी किसान करता है। अगर किसान गन्ने को काट सकता है तो देश के दुश्मनों को भी काटने की वो हिम्मत रखता है। हसीन भाई, ये आपने बड़ा अच्छा याद किया, मुझे याद आ गई कुछ पंक्तियाँ मैंने जवानों और किसानों के चरणों में निवेदित की। और मैं अपने सभी देशवासियों को जो इस चैनल को, इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, उनको प्रणाम करना चाहूँगा। और मेरा एक ही सोच है कि यदि हमारा देश सुरक्षित रहेगा तो हम भी सुरक्षित रहेंगे, और यदि देश ही सुरक्षित नहीं रहेगा तो हम कहाँ सुरक्षित रहेंगे, हमारे आने वाली पीढ़ियाँ कहाँ सुरक्षित रहेंगी, हमारे कार, कोठी, बंगले, रुपया, पैसा, धन दौलत कहाँ सुरक्षित रहेगा। इसलिए पहले राष्ट्र, स्वयं से पहले राष्ट्र, हमसे पहले राष्ट्र, राष्ट्र का चिंतन, उठते बैठते जो भी हम करें पहले देश का चिंतन करें। राष्ट्र हमारा बचेगा तो हम बचेंगे। इसलिए राष्ट्र की सुरक्षा, राष्ट्र की रक्षा, और जो राष्ट्र की रक्षा सुरक्षा में लोग लगे हैं उन सबको हमें सहयोग करना चाहिए, चाहे हमारा पुलिस हो, प्रशासन हो, हमारे फौजी भाई हो, उन सबका सम्मान करना चाहिए, उनका सहयोग करना चाहिए। ये मेरा आज के लिए संदेश है।
जैसे कि आपने कवि किसलय जी को सुना चैनल के माध्यम से, उन्होंने संदेश दिया है भारत में एकता का, देश पर मर मिटने का। बने रहिए हमारे साथ। मैं हर्ष हसीन, समाचार इंडिया, रुड़की।